नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Akash, welcome to Plant Caregiver. वे पौधे जिन्हें आप बालकनी में ग्रो कर सकते हैं, आज मैं इस बारे में बात करने वाला हूँ। तो अगर आपके गार्डन में या बालकनी में धूप बहुत कम आती है तो जो पहला पौधा है आप ग्रो कर सकते हैं वो है ये मनी प्लांट। अगर आपकी बालकनी में एक से दो घंटे की धूप आती है तो आप इसे डायरेक्ट सनलाइट में भी रख सकते हैं, लेकिन अगर धूप बहुत ज़्यादा आती है तो आप इस आप इस प्लांट को ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें, जहाँ पर धूप इस पर डायरेक्ट ना पड़े लेकिन रोशनी काफ़ी अच्छी खासी हो। इसके अलावा अगर कोई बड़ा प्लांट हो या शेड हो, ग्रीन नेट वगैरह लगाया हुआ हो, तो आप इसे डायरेक्ट ही ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं। ये बिग लीफ मनी प्लांट है, पत्ते इसके बड़े ही होते हैं, लेकिन इसमें आप एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर इसकी मल्टीपल ब्रांचेस हो जाती हैं तो फिर पत्तों का साइज़ धीरे-धीरे छोटा होने लगता है। कटिंग से आप इसे बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो बस एक ही स्टेम आप इसकी रखिएगा। कटिंग से ग्रो करना चाहे तो इस तरह की कटिंग लीजिएगा। और ये लीफ नोड होता है जहाँ पर इस तरह की एरिया रूट्स आती हैं। ये दो से तीन आप इस तरह से राउंड शेप में रख के मिट्टी से कवर कर दीजिए, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाएगा। कबाड़ से जुगाड़ करके आप इस तरह का एक कॉर्नर अपनी बालकनी में क्रिएट कर सकते हैं। ये विदाउट मनी मैंने ये पूरा कॉर्नर डेकोरेट किया था, केवल पेंट का ही खर्च इसमें आया था। ये है सेंसेवेरिया जिसे स्नेक प्लांट कहते हैं। धूप ना आती हो तो भी आप इसे ग्रो कर सकते हैं और पूरी धूप में भी ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है, काफ़ी सुंदर सुंदर कलर ऑप्शन भी आपको देखने को मिलेंगे। कटिंग से आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन वेरिएशन वाला अगर आप कटिंग से ग्रो करेंगे तो उसमें वेरिएशन नहीं आएगा। देख सकते हैं इस तरह की छोटी वेराइटीज़ में भी आता है, सिंगल पत्ते से ग्रो हो जाता है। तो ज़रूर लगाएं, धूप आती हो या ना आती हो, ज़रूर इस पौधे को आप लगा सकते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, एक बार ही ऐड करेंगे तो हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा। इस तरह के वेस्ट कंटेनर में भी ये ग्रो हो जाता है। इसके अलावा इस तरह का कॉर्नर अगर आप क्रिएट करना चाहें तो ये भी आप क्रिएट कर सकते हैं। इस पर भी मैंने प्रॉपर रील डाला हुआ है, थोड़ा सा भी आपको बिखरा बिखरा सा लग रहा होगा, लेकिन जब मैंने वीडियो बनाया था तो प्रॉपर पौधे को एक जगह पर सेट किया था, क्योंकि रोज़ वीडियो मैं बनाता हूँ तो कई बार गमले इधर से उधर लाने पड़ते हैं, जिससे ये थोड़ा सा मतलब गंदा सा हो जाता है। इसके अलावा धूप अगर आपके गार्डन में ना आती हो या फिर थोड़ी बहुत आती हो दो से तीन घंटे की, तो आप ये टर्टल वाइन लगा सकते हैं और ये टेंगल हार्ट भी लगा सकते हैं। मेरे ये दोनों पौधे एक से दो घंटे की धूप में लगे हुए हैं और अच्छे ग्रो कर रहे हैं। और ये वाला एरिया मैं कल इस पर काम करूँगा और इसे सुंदर बनाऊँगा, अगर मैं कल नर्सरी जा पाया तो।
वैसे कोशिश करूँगा, नहीं तो वो परसों तक मैं इसका मेकओवर वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा, क्योंकि वो एरिया बहुत ही गंदा सा लग रहा है। ये देख सकते हैं, ये है टेंगल हार्ट। ये बहुत ज़्यादा धूप में लगा हुआ है तो थोड़ा सा पीला हो गया है, लेकिन चल रहा है। लगभग आठ से सात से आठ घंटे की धूप में ये लगा हुआ है, लेकिन ये मरते नहीं हैं, इतने हार्डी ये पौधे होते हैं। इसके अलावा ये है अगेव प्लांट। इसे भी आप फुल धूप में, अगर आपकी बालकनी में बहुत ज़्यादा धूप आती हो तो आप इसे ग्रो कर सकते हैं, नहीं तो इसे आप दो से तीन घंटे की धूप में भी रखेंगे तो भी चल जाएगा, और बहुत ज़्यादा शेड में रखेंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन इस तरह का लुक नहीं आएगा। पत्तियों का लुक अच्छा नहीं होगा, पत्तियाँ इतनी ज़्यादा हार्ड नहीं होंगी, बहुत सॉफ्ट सी होंगी और देखने में फ़िलहाल वैसा मुझे अच्छा नहीं लगता है, लेकिन प्लांट आपका चलेगा ज़रूर। और इसमें इस तरह के कांटे होते हैं, तो वो कांटे मैं हमेशा कट कर देता हूँ, क्योंकि ये आग में अगर पानी डालते वक्त लग गए तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। और ये है पेंसिल कैक्टस, ये भी अगर गार्डन में धूप आती हो तो लगा सकते हैं। जेड प्लांट धूप ना आती हो गार्डन में तो धूप बिल्कुल भी इससे मत लगाइएगा, ये फुल धूप में ही अच्छा ग्रो करता है। इसके अलावा ये कनेर प्लांट भी आप लगा सकते हैं अगर आपके गार्डन में धूप आती हो। और प्लांट थोड़े से आपको इस टाइम गंदे दिख रहे होंगे, क्योंकि दो तीन दिन से मैंने इसे मतलब वॉश नहीं किया है या फिर कहीं ऊपर से पानी नहीं डाला है, तो पत्तियां बहुत ज़्यादा धूल से भरी हुई हैं। और मेरा घर जो है वो रोड के साइड में ही है, तो बहुत ज़्यादा धूल आती है। और ये है फरकेरिया, अगर गार्डन में धूप आती हो तो ये फरकेरिया भी आप लगा सकते हैं, मतलब बालकनी में अगर धूप आती हो। और बालकनी में अगर धूप ना आती हो, एक दो घंटे की धूप आती हो, तो कोई भी फ्लावरिंग प्लांट वहाँ पर नहीं चल पाएगा, उसमें ब्लूमिंग तो होगी नहीं। और फिर भी अगर आप कुछ प्लांट ग्रो करना चाहें तो आप पीस लिली ग्रो कर सकते हैं, जो कि साल में एक बार ही उस पर ब्लूमिंग होगी। एंथूरियम ग्रो कर सकते हैं, उसमें भी साल में एक ही बार ब्लूमिंग होगी। तो इस तरह के कुछ एग्जॉटिक प्लांट आते हैं जो कि नर्सरी में काफ़ी महंगे मिलते हैं। ये दोनों ही प्लांट टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज तक मिलते हैं और साल में एक दो बार ही ब्लूमिंग होती है। और बालकनी में चार से पाँच घंटे की धूप आती हो तो आप ये लेमन प्लांट ला सकते हैं। अभी मैंने कुछ ही दिन पहले ऐड किया है, देख सकते हैं ब्लूमिंग भी हो रही है, कुछ लेमन भी लगे हुए हैं और कुछ छोटू छोटू से लेमन भी लगे हुए हैं। ये मुझे वन सेवेंटी रुपीज़ में मिला था और बालकनी में चार से पाँच घंटे की धूप आती हो तो ये आप एप्पल बेर का प्लांट भी लगा सकते हैं। पूरा फूलों से लदा हुआ है और छोटे-छोटे से इस पर भी बेर लगने स्टार्ट हो गए। दरअसल इस पर पहले भी बेर लग रहे थे, लेकिन हुआ क्या, उस पर मैंने दो तीन दिन तक पानी नहीं डाला, भूल गया, तो वो ख़राब हो गया था, तो वो नई ग्रोथ पूरी ख़राब हो गई थी। और उसके बाद फिर से बारिश हुई, फिर से इसमें नई ग्रोथ आई और फिर से फ्रूटिंग और फ्लावरिंग होने लगी, क्योंकि पुरानी ग्रोथ जिस पर ब्लूमिंग हुआ था वो सारा ख़राब हो गया था। और ये चिली प्लांट भी अगर चार से पाँच घंटे की धूप आती हो तो ग्रो कर सकते हैं, बैगन ग्रो कर सकते हैं। दो तीन घंटे की धूप आती हो, चार से पाँच घंटे की धूप आती हो तो ये पालक और चौराई भी ग्रो कर सकते हैं, टमाटर भी ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा ये भिंडी यानी कि ओकरा, लेडी फिंगर, ये भी आप ग्रो कर सकते हैं। मैंने कल ही दो तीन हार्वेस्ट किया था क्योंकि एक ही कंटेनर में मैंने ग्रो किया था और तो ये अच्छे से ग्रो कर रहा है क्योंकि उतना ज़्यादा स्पेस नहीं कि बहुत सारे इसके कंटेनर बना पाऊँ। और ये देख सकते हैं गुआवा, ये भी अच्छे से फ़िलहाल ग्रो कर रहा है। इसमें थोड़ी सी कंपोस्ट वगैरह की कमी हो गई है तो वो भी मैं जल्दी ऐड करूँगा क्योंकि जब मैंने रिपोर्ट किया था उसके बाद मैंने इसमें कंपोस्ट नहीं डाला। ये मैक्सिकन पिटूनिया है, ये है स्टार फ्रूट। इस पर जितने भी फ्लावर्स एक दो दिन पहले खिले हुए थे सब गिर चुके हैं। I think ये पौधा भी जब बहुत ज़्यादा छोटा है इसलिए इस पर फ्लावरिंग जो है वो टिक नहीं रही है, लेकिन नेक्स्ट ईयर ज़रूर ही होगी। और मैं कोशिश करूँगा कि अगली बार फ्रूट प्लांट जब भी मैं लाऊं उसमें फ्रूटिंग हो रही हो तभी लाऊं, क्योंकि बेर के अलावा कोई भी प्लांट मैं लाता हूँ तो उस पर मतलब फ्रूटिंग इतनी जल्दी होती नहीं है। इससे पहले मैंने चीकू का ऐड किया था, वो पाँच चार पाँच साल मेरे पास रहा, उसके बाद ख़राब हो गया, लेकिन उसमें एक भी बार फ्रूटिंग नहीं हुई है। और ये जो आप देख रहे हैं ये है मॉर्निंग ग्लोरी और एलामेंडा। अगर वही चार से पाँच घंटे की धूप आती हो तो ये दोनों पौधे आप लगा सकते हैं। मॉर्निंग ग्लोरी का वैसे सीज़न हम जा चुका है, इस तरह के बहुत ही हेल्दी इस पर जो है वो सीड्स लगे हुए हैं, तो मैं हार्वेस्ट कर लेता हूँ, पर वही हार्वेस्ट करके इधर उधर रख देता हूँ, अभी तक मैंने कलेक्ट करके रखे नहीं हैं। और ये जो आप देख रहे हैं इसे चचेड़ कहते हैं, इंग्लिश में स्नेक गॉड कहते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं यह है रिच गॉड, जिसे तोरई कहते हैं। तो दोनों ही नीचे वाले गार्डन में ज़मीन पर लगे हुए हैं और छत तक आ चुके हैं। फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, लेकिन अभी फ्रूटिंग बन रहे होंगे, लेकिन मैंने अभी तक देखा नहीं है। और इस तरह की जब भी मैं इस कॉर्नर में आता हूँ तो मैं ये कुछ जो मॉर्निंग ग्लोरी के हैं उसे मैं उखाड़ के फेंक देता हूँ। और क्योंकि देखने में देख सकते हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पर कचरा हो रहा है, ये वाइन जो है वो सूख चुकी है तो पत्ते सारे झड़ जाते हैं और एक दिन में पूरा गार्डन गंदा हो जाता है। तो जब भी मुझे मिलता है तो मैं उसे निकाल लेता हूँ, क्योंकि और ज़्यादा अगर मैं वेट करूँगा तो वो इस पर तोरई भी चढ़ जाएगी और फिर निकालना मुश्किल हो जाएगा। और ये जो आप देख रहे हैं ये हल्दी का प्लांट है। दो तीन कंटेनर में मैंने लगाए थे, लेकिन दोनों मैंने निकाल लिए हैं। यही फ़िलहाल बचा हुआ है क्योंकि कंटेनर की कमी थी तो उससे मैंने निकाल कर किसी दूसरे कंटेनर में डाल दिया था। और मैरीगोल्ड अगर आप ग्रो करना चाहें तो सीड से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इस तरह के कच्चे सीड अगर आप डालेंगे तो जर्मिनेशन रेट आपको ज़ीरो ही मिलेगा।
उसमें सीड मेच्योर होने चाहिए, चाहे वो हरा ही क्यों ना हो, लेकिन देख सकते हैं इसमें सीड पूरे कच्चे हैं तो इनका रिज़ल्ट नहीं देखने को मिलेगा अच्छा। और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर बैगन है, वही चार से पाँच घंटे की धूप आती हो तो बैगन आप ग्रो कर सकते हैं। और one of the hardiest plant होता है ये। पिछले साल ऐड किया था तब से लगातार इस पर ब्लूमिंग हो रही है, फ्रूट मतलब बैगन लग रहे हैं। और ये कनेर प्लांट मैंने लास्ट ईयर रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो किया था, फ़िलहाल अच्छा ग्रो कर रहा है। और ये है पोर्चुलाका, ब्लूमिंग अब कम हो चुकी है लेकिन शाम तक फ्लावर सब खिले रहते हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। और कुछ ही दिन पहले विंटर फ्लावरिंग प्लांट पर मैंने वीडियो डाला था कि कौन-कौन से विंटर फ्लावरिंग प्लांट अभी आप नर्सरी से परचेज़ करके ला सकते हैं या फिर सीड से ग्रो कर सकते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो ज़रूर देखिएगा। वैसे बहुत कम लोगों ने वो वीडियो देखा है। I think मेरी चैनल का थोड़ा सा एल्गोरिदम अब ख़राब हो चुका है और बहुत कम लोगों को मेरे वीडियो पहुंच पाते हैं, तो बहुत कम व्यूज़ आते हैं, इसीलिए मैं अब शॉर्ट्स वीडियो ज़्यादा फोकस करता हूँ। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope कि वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लीजिएगा। और विंटर फ्लावरिंग प्लांट का वीडियो देखना हो तो मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। और कुछ लोग पूछते हैं आप कहाँ रहते हैं, तो भाई मेरे चैनल पर तुम आ जाते हो, देखते भी हो और उस पर साफ साफ लिखा है लखनऊ, फिर भी आप लोग ऐसे सवाल पूछते हैं, इसीलिए मैं ऐसे क्वेश्चन का कभी भी आंसर नहीं देता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।